नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं SHERBAAJ series की एक और मज़ेदार comics, SHERBAAJ और DIVYA JYOTI। SHERBAAJ और DIVYA JYOTI, कथा BIMAL CHATTERJEE, चित्रांकन S. RANA। एक रात जब SHERBAAJ किसी पुस्तक के अध्ययन में लीन था तो एक सर्प ने उसके कमरे में प्रवेश किया। SHERBAAJ ने उसे पकड़ना चाहा तो वह उसकी गर्दन से लिपट गया। किसी तरह SHERBAAJ ने उसे अपने गले से अलग किया तो वह सर्प उससे बोला, मैं तुम्हें यानी तुम्हारी आत्मा को लेने आया हूँ SHERBAAJ। अपने साथियों से कहना कि वह तुम्हारे शरीर को तीन सप्ताह तक सुरक्षित रखें, उसके बाद तुम्हारी आत्मा को वापस तुम्हारे शरीर में पहुंचा दिया जाएगा। SHERBAAJ की समझ में कुछ नहीं आया, लेकिन उसने वैसा ही किया जैसा सर्प ने कहा था। मेरे शरीर को सुरक्षित रखना दिलावर। सर्प SHERBAAJ की आत्मा को लेकर शीतल घाटी की ओर उड़ चला तथा कुछ देर बाद उसने सर्प नगरी में पहुंचकर उसे राजगुरु चंद्रमणि के सामने प्रस्तुत किया। राजगुरु चंद्रमणि ने तब उसकी आत्मा को एक मृत सर्प के शरीर में प्रवेश करा दिया। मृत सर्प जी उठा। ताबूत से बाहर आकर अपना मानव शरीर अपनाइए राजकुमार SHERBAAJ। जब SHERBAAJ अपने मानव शरीर में आ गया तो राजगुरु ने उसे काल चक्र शीशे में उसका पिछला जन्म दिखाया, जिसमें उसे सब कुछ याद आता चला गया। मुझ पर विश्वास रखो रोमा, हम दोनों को अब कोई भी शक्ति जुदा नहीं कर सकेगी। हम जल्दी ही विवाह करेंगे। उसे याद आया कि यह सब अस्त देश की रानी जैतुला को पसंद नहीं आया था। SHERBAAJ सिर्फ मेरा है और उससे सिर्फ मैं ही विवाह करूंगी। और उसने उसकी प्रेयसी रोमा को मरवाने के लिए अपनी एक शैतानी शक्ति कालिया मसान को भेजा। रोमा ने कालिया मसान का सामना करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन अंत में उसके हाथों मारी गई। हा हा हा, गई काम से। आई। SHERBAAJ को रोमा की मौत का सदमा बर्दाश्त नहीं हुआ और उसने भी प्राण त्याग दिए। मैं तुम्हारे पास आ रहा हूँ रोमा। राजकुमार। कालचक्र शीशे में अपना भूत और वर्तमान जीवन देखकर SHERBAAJ को सब कुछ याद आ गया और वह बोला, गुरुदेव, मैं प्रण करता हूँ कि जब तक मैं अस्त देश की रानी जैतुला को मौत के घाट नहीं उतार दूंगा, चैन की नींद नहीं सोऊंगा। उधर अस्त देश के राजमहल में रानी जैतुला के एक अनुचर ने उसे खबर दी, रानी जी, कल रात सर्पलोक का एक वासी कहीं से किसी मानव की आत्मा को लेकर सर्पलोक में आया है। क्या बकते हो? तुम लोगों के रहते हुए भला यह कैसे संभव हुआ कि सर्पलोक का वासी तुम लोगों की आंखों में धूल झोंककर सर्पलोक से बाहर भी निकल जाए और सकुशल अपने देश में भी लौट आए? क्षमा करें रानी जी, हम लोग मुख्य पूर्वी द्वार पर निगरानी कर रहे थे, जबकि मानव आत्मा को लाने वाला वासी किसी अन्य गुप्त मार्ग से निकल गया था। यह संयोग ही था कि जब वह वापस लौटा तो हमारे एक वासी की नज़र उस पर पड़ गई, परंतु अफसोस कि वह चाहकर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सका। हम्म, यहाँ तक की कहानी आप पिछले वीडियो SHERBAAJ और नाग देवता में देख चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अब आगे क्या कुछ मालूम हो सका कि वह मानव आत्मा कौन है और उसे सर्पलोक लाने का उनका क्या प्रयोजन है? नहीं रानी जी, इस संबंध में मालूम करने का हमें समय ही नहीं मिला। यदि आपकी आज्ञा हो तो उसके बारे में मालूम करने की कोशिश की जाए। नहीं, यह कार्य अब तुम लोगों के वश का नहीं, क्योंकि उसके बारे में मालूम करने के लिए तुम्हें सर्पलोक में प्रवेश करना पड़ेगा, जो तुम्हारे लिए संभव नहीं। खैर, तुम जाओ और सर्पलोक के हर द्वार पर गुप्त नजर रखो। उस मानव आत्मा के विषय में हम स्वयं जानकारी हासिल कर लेंगे। जो आज्ञा रानी जी। अनुचर के जाने के बाद कालिया मसान प्रकट हो तुरंत ही। हुक्म स्वामिनी। कालिया मसान, तुम सर्पलोक में जाकर मालूम करो कि कल रात जिस मानव आत्मा को वहां लाया गया था वह कौन है और उसे लाने का उनका क्या उद्देश्य है। जो आज्ञा स्वामिनी। कहकर कालिया मसान वहां से खोपड़ी समेत अदृश्य हो गया और कुछ देर बाद सर्पलोक की काली पहाड़ी के सामने प्रकट हुआ। हम्म, द्वार पर सख्त पहरा है, भीतर घुसना आसान काम नहीं है, कोई दूसरा उपाय करना होगा। शीघ्र ही। वाह, आ गया उपाय। मैं सर्प का रूप धारण करके भीतर प्रवेश कर सकता हूँ। अगले ही पल वह सर्प का रूप धारण कर द्वार की ओर बढ़ा। सावधान, वह देखो, एक सर्प यहीं आ रहा है। वह जो कोई भी है हमारा देशवासी नहीं हो सकता, क्योंकि इस द्वार से कोई भी बाहर नहीं गया था। पास आने दो, फिर मालूम करेंगे। रुक जाओ और अपना परिचय दो। मेरा नाम सूर्य प्रताप है और मैं राजगुरु की आज्ञा से अस्त देश दुश्मनों का भेद जानने गया था, लेकिन सर्पलोक से कोई बाहर गया है इसकी हमारे पास कोई सूचना नहीं है। मैं गुप्त द्वार से बाहर गया था और यह तो तुम जानते हुए हो कि गुप्त द्वार नियत समय पर ही खोले और बंद किए जाते हैं। फिर मेरे आगमन को बहुत ही गुप्त रखा गया है। ओह, दुश्मन देश से तुम क्या खबर लाए हो? वह खबर मैं तुम लोगों को नहीं बता सकता, ऐसा राजगुरु जी का आदेश है। वह खबर मैं केवल उन्हें ही दूंगा। मेरे विचार से हमें इसे जाने देना चाहिए, इसकी कई बातें ठीक हैं। ठीक है, तुम भीतर जा सकते हो। धन्यवाद। शुक्र है आसानी से पीछा छूट गया। वाह, क्या शानदार नगरी है, परंतु यहाँ वह मानव आत्मा कहाँ मिलेगी? किससे पूछूं उसके बारे में? लेकिन जब कालिया मसान एक जगह से गुजर रहा था। अरे शाकी, सुना तुमने, हमारे राजकुमार SHERBAAJ जीवित हो उठे हैं। क्या सच? लेकिन यह संभव कैसे हुआ? इनकी बातें सुननी चाहिए, शायद कोई मेरे मतलब की बात निकल आए। ऐसा राजगुरु चंद्रमणि जी के कारण संभव हो पाया है। सुना है उन्होंने पृथ्वी के एक देश हिंदुस्तान के एक शहर से राजकुमार के नए मानव शरीर से उनकी आत्मा को लाकर उनके पुराने मृत शरीर में प्रवेश करा दिया है, जिससे वे पुनः जीवित हो उठे हैं और उन्हें भूत और वर्तमान सब कुछ याद आ गया है। आहा, फिर तो समझ लो हमारे मुसीबत के दिन खत्म होने वाले हैं। ठीक कहते हो, राजकुमार ने अस्त देश की रानी जैतुला को मौत के घाट उतारने का बीड़ा उठा लिया है।
फिर रानी जैतुला की मौत निश्चित समझो। नहीं, ऐसा कदापि संभव नहीं हो सकता। जब तक मैं शेरबाज को अपनी आंखों से जीवित न देख लूं, मुझे इनकी बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। और कालिया मसान तेजी से एक तरफ रेंग गया। यदि शेरबाज जिंदा है तो इस समय जरूर अपने महल में होगा। उधर एक सुंदर महल के एक कमरे में। हमारा प्रेम अमर है रोमा, तभी तो देवता ने हमें इस जन्म में भी मिला दिया। बेशक मैं तुम्हें पिछले जन्म में नहीं पा सका, लेकिन इस जन्म में तुम्हें पाने से मुझे कोई नहीं रोक सकता। लेकिन हे शैतानी शक्तियों के देवता, यह तो वास्तव में राजकुमार शेरबाज है। मैं तुम्हें वचन देता हूँ रोमा, यहाँ से जाने से पहले मैं रानी जैतुला से तुम्हारी मौत का बदला अवश्य लूंगा। मेरी तलवार उसका खून पीने के लिए लालायत हो रही है। मैं आज रात ही उस पिशाचनी को मौत के घाट उतार डालूंगा। यह तुमसे मेरा वायदा रहा रोमा। अब मुझे एक पल भी न गवाकर तुरंत लौटकर स्वामिनी को सारी बात से अवगत करा देना चाहिए। कालिया मसान उसी समय वापस लौट पड़ा। द्वार से बाहर निकलते समय फिर वही कहानी दोहरानी पड़ेगी। द्वार पर, अरे तुम इतनी जल्दी फिर बाहर कैसे आ रहे हो? राजगुरु जी का यही आदेश है। उन्होंने मुझे फिर अस्त देश का भेद लाने के लिए कहा है, ताकि रानी जैतुला को मौत के घाट उतारा जा सके। ओह ठीक है, जाओ। कालिया मसान द्वार के बाहर निकला और कुछ आगे जाकर खोपड़ी में परिवर्तित हो अस्त देश की ओर उड़ चला। जब वह रानी जैतुला के सामने पहुंचा, क्या खबर लाए हो कालिया मसान? खबर बहुत बुरी है स्वामिनी। जिस मानव आत्मा को सर्पलोक लाया गया है वह किसी और की आत्मा नहीं, बल्कि राजकुमार शेरबाज की आत्मा थी और उसका आह्वान आपको मौत के घाट उतारने के लिए किया गया है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता स्वामिनी। एक बारगी तो मुझे भी विश्वास नहीं हुआ था, लेकिन मैंने स्वयं अपनी आंखों से राजकुमार शेरबाज को जीवित देखा है। यही नहीं, वह आज रात किसी भी समय अस्त देश आ रहा है ताकि आपसे अपनी प्रेमिका रोमा की मौत का बदला ले सके। उसकी यह इच्छा इस जन्म में तो क्या सौ जन्मों में भी पूरी नहीं हो सकेगी। मैं आपकी शक्ति को जानता हूँ स्वामिनी। कहिए अब मेरे लिए क्या आज्ञा है? सुनो, जैसे ही शेरबाज हमारे नगर की सीमा में प्रवेश करे तुम्हें उसे पकड़कर हमारे कदमों में पेश करना है। समझ गए? समझ गया स्वामिनी। फिर जैतुला के आदेश पर कालिया मसान खोपड़ी में समाकर अपने यथा स्थान पर निश्चल हो गया। और उसी रात सर्पलोक के देवता भवन में, हे इच्छाधारी सर्पों के देवता, आज सर्प राजकुमार शेरबाज सर्पलोक को रानी जैतुला के आतंक से छुटकारा दिलाने के लिए अस्त देश जा रहा है। हे देवता, मेरी तुमसे प्रार्थना है कि दुश्मनों से युद्ध करने के लिए शेरबाज को अपनी दिव्य ज्योति प्रदान कीजिए, ताकि सर्पलोक तुम्हारी असीम कृपा से सुख और शांति की सांस ले सके। अचानक देवता के दोनों नेत्र प्रज्वलित हो उठे और साथ ही एक गंभीर वाणी देव भवन में गूंज उठी।
ए सच्चे भक्त व सर्पलोक के शुभ चिंतक, हमने तुम्हारी प्रार्थना सुन ली है। सर्प राजकुमार शेरबाज को हमारे सामने करो। हम उसे ऐसी शक्ति प्रदान करेंगे कि वह प्रबल से प्रबल शत्रु को परास्त करने में समर्थ होगा। देवता की वाणी सुनकर सभी के चेहरे प्रसन्नता से खिल उठे। राजकुमार शेरबाज, इधर आकर नाग देवता का आशीर्वाद प्राप्त करो। जी गुरुदेव। शेरबाज नाग देवता के सामने जाकर खड़ा हो गया। तब नाग देवता के प्रज्वलित नेत्रों से तीव्र प्रकाश निकलकर शेरबाज के संपूर्ण शरीर पर पड़ा। शेरबाज कुछ देर तक उस दिव्य ज्योति में नहाया हुआ चुपचाप खड़ा रहा। फिर वह दिव्य ज्योति जैसे आई थी वैसे ही देवता के नेत्रों में सिमट गई। राजकुमार शेरबाज, अब तुम्हारे शरीर में दस सिंहों और पांच हाथियों जितनी शक्ति है। साथ ही तुम्हारा शरीर फौलाद का हो चुका है। इस पर किसी भी अस्त्र शस्त्र का प्रभाव नहीं पड़ेगा। जाओ, जाकर दुश्मनों का संहार करो। नाग देवता की सदा जय जयकार हो। जब नाग देवता के प्रज्वलित नेत्र निस्तेज हो गए, अब तुम दुश्मनों से मुकाबला करने में पूरी तरह से सक्षम हो शेरबाज। आओ, हम तुम्हें सर्पलोक के द्वार तक छोड़ आए। चलिए राजगुरु जी, मैं भी जल्द से जल्द अस्त देश पहुंचने के लिए व्याकुल हूँ। सर्पलोक के एक द्वार पर। अब मुझे आज्ञा दीजिए राजगुरु जी, यहाँ से आगे का सफर मैं स्वयं तय करूँगा। जाओ वत्स, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है। हम सब तुम्हारे सकुशल सफल होकर लौटने की कामना करते हैं। तब शेरबाज सबसे विदा लेकर घोड़े पर सवार हुआ और अस्त देश की ओर चल पड़ा। रानी जैतुला के अनुचर शेरबाज को सर्पलोक से निकलते और अस्त देश की ओर जाते देख चुके थे। शेरफा, तुम जल्दी से जाकर रानी जी को सूचित करो कि शेरबाज अस्त देश की ओर रवाना हो चुका है। ठीक है। उस अनुचर ने तुरंत बाज का रूप धारण किया और अस्त देश की ओर उड़ चला। कुछ देर बाद वह अनुचर रानी जैतुला के महल के सामने खड़ा था। हम्म, तो शेरबाज हमारी नगरी में आ रहा है। जी हाँ रानी जी। ठीक है, तुम जाओ, हम अपने प्यारे दुश्मन के स्वागत का इंतजाम स्वयं कर लेंगे। जो आज्ञा रानी जी। अनुचर वापस लौट गया। अनुचर के जाते ही रानी जैतुला ने कालिया मसान की खोपड़ी पर अपनी छड़ी घुमाई। कालिया मसान, तुरंत हाजिर हो। गुलाम हाजिर है स्वामिनी, हुक्म कीजिए। शेरबाज हमारे देश के लिए रवाना हो चुका है, उसके स्वागत का प्रबंध करो। आप चिंता न करें स्वामिनी, अस्त देश में कदम रखते ही वह आपके कदमों में पड़ा दिखाई देगा। शाबाश, हमें तुमसे यही उम्मीद है। अब देर न करो, जाओ। हा हा हा। उधर भोर होने के साथ ही शेरबाज अस्त देश की सीमा पर पहुंच गया। अस्त देश की सीमा आ गई। अब घोड़े पर जाना खतरे से खाली नहीं होगा। अगले ही पल यह शरीर ठीक रहेगा, किसी की नज़र आसानी से मुझ पर नहीं पड़ पाएगी। वह रहा शेरबाज, भला सर्प बनकर वह मुझे क्या धोखा देगा।
भूचाल, जब तक मैं लौट कर ना आऊँ तुम यहीं मेरा इंतजार करना, कहकर sherbaaj अभी कुछ आगे बढ़ा था कि तभी, ओह मोर, जरूर दुश्मन होगा, लगता है रानी जैतुला को मेरे आगमन का पता चल चुका है। sherbaaj तुरंत मानव शरीर में आ गया। आओ शैतान, मुझे कुछ इस तरह के ही स्वागत की आशा थी। ओह, यह तो सतर्क हो गया है। अगले ही पल कालिया मसान भी अपने असली रूप में आ गया। sherbaaj, यदि तुम अपनी भलाई चाहते हो तो स्वयं को मेरे हवाले कर दो, वरना तुम नहीं जानते कि कालिया मसान के हाथों आज तक कोई नहीं बचा है। पहले जरा दो दो हाथ तो कर लो, फिर यदि तुम मुझे पकड़ सके तो जैसा तुम कहोगे मैं वैसा ही करूंगा। मूर्खता मत करो sherbaaj, वरना अपनी प्रेमिका रोमा की तरह तुम भी मेरे हाथों मारे जाओगे। अच्छा, तो तुम्ही ने मेरी प्यारी भोली भाली रोमा को मारा था, अब तुम मेरे हाथों नहीं बचोगे दुष्ट। हा हा हा, तुम जीवन भर इसी तरह मुझ पर वार करते रहो तो भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे। ओह, इस पर तो तलवार का कोई प्रभाव ही नहीं पड़ रहा, इससे कैसे निपटा जाए? अचानक एक विचार दिमाग में आते ही sherbaaj ने एक विशालकाय पक्षी का रूप धारण किया और खोपड़ी पर टूट पड़ा। अब तुम नहीं बचोगे जैतुला के गुलाम। उफ, तो तुम यूं नहीं मानोगे। अगले ही पल अपना बचाव करता हुआ वह एक तरफ भागा। भागकर कहाँ जाएगा शैतान के गुलाम? हा हा हा, अब अपनी खैर मनाओ मूर्ख। परंतु पक्षी रूपी sherbaaj पर उन किरणों का कोई प्रभाव नहीं पड़ा। अरे, यह तो अभी जिंदा है। हा हा हा, मेरा शरीर वज्र का है कालिया मसान, इसलिए मुझ पर तुम्हारे किसी भी आक्रमण का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। यदि हिम्मत है तो अपने घोंसले से बाहर निकलकर मेरा मुकाबला करो। ओह, अब मैं क्या करूं? और दूसरे ही पल, तुम्हारा शरीर कितना भी वज्र का सही, लेकिन मेरे इस फौलादी शिकंजे से तुम आजाद नहीं हो पाओगे sherbaaj. ओह, पूरे शरीर पर लोहे की जंजीर लिपटते ही पक्षी रूपी sherbaaj का उड़ना बंद हो गया और वह तेजी से नीचे गिरने लगा। मुझे मानव शरीर धारण करना पड़ेगा, वरना शायद नीचे गिरकर जीवित नहीं बचूंगा। sherbaaj ने मानव शरीर धारण कर लिया, इसलिए नीचे गिरने पर वज्र शरीर होने के कारण उसका कोई अनिष्ट नहीं हुआ। आह, हा हा हा, मर गया होगा साला। मुझे अभी चुपचाप पड़े रहना चाहिए, जब वह पास आएगा तो निपटूंगा उससे। और जब कालिया मसान sherbaaj के निकट पहुंचा, हैं, आजाद होने के साथ ही sherbaaj ने बिना एक पल गवाए लपक कर कालिया मसान की खोपड़ी दबोच ली। बचकर कहाँ जाओगे मुर्गी के चूजे? उफ, छोड़ो मुझे। यदि तुझे अपनी जान प्यारी है तो बता, तेरी स्वामिनी के पास तेरे अलावा और क्या-क्या शक्तियां हैं और उसने मेरे स्वागत की क्या-क्या तैयारियां की हुई हैं। नहीं, मैं कुछ नहीं बता सकता, मैं अपनी स्वामिनी का वफादार गुलाम हूँ। तब मैं तेरी गर्दन दबाकर इसी समय तुझे दूसरे लोक पहुंचा दूंगा। स्वामिनी, मेरी मदद करो, मुझे बचाओ, बचाओ। ओह, कालिया मसान के प्राण खतरे में हैं। अगले पल, sherbaaj, तुम कालिया मसान को छोड़ दो, वह तुम्हें मुझ तक पहुंचा देगा। यदि तुमने उसे मार दिया तो फिर जीवन भर हाथ पैर पटकने के बावजूद तुम मुझ तक नहीं पहुंच पाओगे। कालिया मसान की मौत के साथ ही मैं अपने देश के समस्त द्वार हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दूंगी।
ओह, यह आवाज़! फिलहाल और कोई चारा नहीं, मुझे जैतुला की बात मान लेनी चाहिए। बस एक बार वह दुष्टा मेरे सामने आ जाए, फिर मैं उससे अगला पिछला सारा हिसाब साफ कर लूँगा। क्या सोचने लगे शेरबाज, जल्दी फैसला करो, वरना कालिया मसान मर जाएगा। मुझे तुम्हारी बात मंजूर है। लो, मैंने तुम्हारे गुलाम को आज़ाद कर दिया। उफ, हम बच गया। कालिया मसान, तुम आदर सहित राजकुमार शेरबाज को हमारे महल के विशेष कक्ष में ले आओ, हम यहीं उससे समझौता करेंगे। जो आज्ञा स्वामिनी। तब जैतुला ने छड़ी घुमाकर दर्पण को प्रकाशहीन कर दिया। मेरे हाथ पकड़िए राजकुमार शेरबाज, मैं आपको पलक झपकते ही अस्त देश के राजमहल में पहुंचा दूंगा। हम्म, ठीक है।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।